अम्डप में आपका स्वागत है, मैं हूँ मुकुल सरल अन आएम प्रशांत, और येर थे मेजर स्टोरीज फर दिदे अमिश्या बने देश के नए ग्रह मंत्री रायना सिंग को रक्षा, तुनिर्मला सीतारमन को मिला वित्ते मंत्रा ले उत्रे दिली नगर निगम का 14 खाली पड़े स्कूलों को कोचिंग सेंटर्स को क्राय पर देने का फैसला शिक्षा विद्यनों कहा ये है शिक्षा का बायजारी करण दक्षन करनाटक में पीने के पानी का संकट कोलंबिया में राजनेतिक बंदी सेंट्रिक रिहा और सुडान में हर्तान में फाइरिंग के दोरान दो लोगों की मौत सबसे पहले बात मोदी के मंत्री मंदल की प्रदान मंत्री नरेंद मोंदी ने अपने मंत्रियों को विभाग बाढ़ दिये हैं भाजपध्यक्ष अमिशा ने गुरुवार को शपत भले ही राजना सिंग के बाद ली लेकिन सरकार में उनकी भूमिका नमबर दो की रहने वाली है नई सरकार में अमिशा को ग्रह मंत्राले सौप गया है जबकि पूर्व ग्रह मंत्री रायना सिंग को रक्षा मंत्राले का प्रभार दिया गया है इसी तरह निर्मला सीता रमन को रक्षा की जगे वित्य मंत्राले सौप दिया गया है प्रधान मंत्री मोदी के पास कार्मिक एवं प्रशिक्षान विभाग परमानि उर्जा एवं महत्पूर नीती से जुड़े मुद्दो वाले तथा बिना आवंटित विभाग रहेंगे पूर विदेश सचिव रहे S.J. शंकर्त भारत के नए विदेश मंत्री बनाए गए हैं और अमेठी की सांसद इसम्रती इरानी को महिला एवं बाल विकास तथा कप्ला मंत्राले मिला है प्यूश गोयल फिर से रेल मंत्री बनाए गए हैं जबकि नितिन गटकरी परिवहन और राजमार मंत्री बने रहेंगे मंत्री मंडल में विभागों के बटवारे पर निउस क्लिक के एडिटर इंचीव प्रबीर पुरकास्त ने वरिश पत्रकार परंजय गोहा ठाकुरता और उर्मिलेश के साथ विशेश बातचित की आई समझते हैं विभागों के बटवारे की राजनीती हलो और वेल्कम ट्यूस क्लिक ड्यूस क्लिक पर आपका स्वागत है आज हम जो कैबिनेट की स्वेरिंग इन हुई है शपत ली गई है उसके बारे में चर्चा करने के लिए हमारे स्टूडियो में उर्मिलेश है अब और जय गोहठा कुरता है पहले बात शुरू करेंगे उर्मिलेश से कोई बेजर सर्प्राइस आपको लगा इस कैबिनेट पर दो एक है ज्यादा तो नहीं है लेकिन एक बहुत दिल्चस्प है कि भारती जनता पार्टी ने फिर बाहर से एक आदमी लिया क्योंकि रक्षा मामले जैसे होते हैं स्ट्रैजिक अफेर्स है विधेश मंत्राल अधा नेहीं लगता है कि प्रतिभा तो बहुत है बीजेपी में बहुत सारे चीजोंको लेकर कर दे, लोगों को बाद में भी नो इन भी लेना चुरूरा किया निर्मलासितारमान को लिए निर्मलासितारमान जेन्यू में फ्रीतिंकर थी जैन्यू में कोई बहुत निकाल पंप्र प्लिटिकल या रहनित्यिक ख़ली धी लेकिन जैसे ही वो BJP में आई राष्टी निश्टा बन गई तो वैसे ही जैशंकर तो बहुत बड़ी प्रतिवास पहले से थे वहीं बिदेश सची रहे और कारगर बिदेश सची ollut है और राष्ट्रदू थे or अजिका और चीन few जगा जी चीन जगर और चीन को काफी समझते हैं जो मोदी जी और अविट शाह के जोड़ी गुजरात से चल रही है इस सवक्त काइबिट में भी काफी क्या कहें मुख्य स्थान में हैं तो अविट शाह जी के बारे पर कुछ बताएंगे हमें इससे पहले जैसे उर्मिलेश ने बा उनका शिक्षा जहलाल नेरुमें है वहां पे भी उन्हों ने अर्थ शास्त्र फ़हां पर आता हूंसे पहले भी सीतालाक्ष्मी रामस्वामी कॉलिज तो तिरुच अपली दाब्लनाडू में उन्होंने परह वहां पे भी एक्ष्ट बढ़ा और आप भूलिया मत इससे प मंत्री थे रहे थे, but first full-time woman who has become the finance minister, just like she was the second woman to be the raksha मंत्री, मगर जो सबसे महतपूना अपरण्ट में आपने जैसे कहा, या मिच्छा जी अगे, और एक तरह से अब समय बताएंगे कि भारते जंता मिच्छास में पहला बार एक वेक थी, जो पूरा देश का जो पुलीस है, जो उसके उपर एक्तम इंचाज है, उसको खुद गरिवतार किया गया, तीन महीना के आसपास उनको जेल जाना परा, 25 जुलाई 2010, क्या आरोप था, वो सुराबुद्दिन केस में, मर्डर, एक्स्ट के बाद उनको बेल दिया था, और 29 अक्टोबर 2010 में उनको बेल मिला, मगर नेक्स टे, दूसरे दिन में, वहां का एक जज, जज, अफ्ताव, अलब, एक याचिका लेकर, पेटिशन लेकर उनको घर पहुचा, और यह कहा, कि दो सान आप गुजरात के बाहार आपको रहना इसलिए कि तब इन्वेस्टिगेशन्स जारी थे, उसका ही है कि इन्वेस्टिगेशन्स जारी था और इसलिए कि इन्वेस्टिगेशन्स को एफेक्ट ना करें, इसलिए उनको एक्स्टर्ण किया गया था गुजरात से. मेरा कहार है यह है कि I don't think any Home Minister of India has had a record like this. He of course says कि यह सारे बेबुनियाद है, सारे आरोप इनके खिलाब, यह politically motivated है, मगर और भी ऐसे सारे आरोप उसमें, गुजरात स्नूब गेट के वारे में में हम सोचा गुजरात का रायत जग जंगा हुई थे हिन्नों मुसल्मान दंगा मगर एक चीज हमें मानना परेगा आप जैसे काहां, मोदी चीजी के साथ जो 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 जोड़ी उनकी, काफी साथ से चल रहे हैं और अमिच्याद जी का एक जो बैगराउंड है, यह कम स्वर्मान बिजनस फैमिली, और फिर गुजरात का जितने सारे समवाय जो बैंक है, को की और चीजेशाब बैंक अपी इंचाज होा था, एमादबाब को बैंक हो मैं का अशुनाओंक बैंक बेंचेशा ब्रॉपराटिबातर बोहाय है, को जीतन से चुनायों का सारे बिसाश्य पराश बाही था मैं समसतााओंड हो बाहरे की से, अनव़ समस्तों भारत्रश में, Engineering जो आप कह रहे हैं, Micromanaging लोगों को जानना क्या उनका रुजहान क्या है, उनका क्या messaging अलग-अलग groups को, अलग-अलग messaging क्या जा सकता है, Mass messaging आप करते हैं टेलिविजन से, Micromanaging. और Social Media से. Micromanaging जब करते हैं, तब अब जो है Social Media के इस्तेमाल करते हैं. इसको हत्यार बना दिया है, इनों एक तो हत्यार बना दिया तो सभी कह रहे हैं, हम भी मानते हैं, आप भी मानते हैं, सभी मानते हैं, पर WhatsApp और Television में फरक जो है, कि आप Micro Targeting कर सकते हैं, हर Community को अलग-अलग targeting कर सकते हैं, और यह तभी कर सकते हैं, जबकि आपके पास सबके Phone Numbers हो, आप सबको जानते हैं, कौन किस Community का है, किस Gender है, किस Age Group में है, कौन सा भाषा घर में बोलते हैं, Income क्या है, यह जो Micro Targeting के जो Profiling है, Micro Profiling Demographies जो कहते हैं, यह तभी हो सकता, जब आपके पास पैसा हो, साधन हो उस तरह के, और उस तरह के Organization हो, और अभिजशा की जो Association of Billion Minds करके, जो उन्होंने संगता मनाया है, जो कि BJP की दाएरे के अंदर नहीं है, अभिजशा के दाएरे के अंदर है, एक हिसाब से, और उसके उपर खर्चा, उनके लोग, उनकी पूरी संगतनात्पक शक्ती जो है, इस तरह के चीज़ों बिस्तबाल हुआ है, और लोग कहते हैं, कि Average Starting Salary, अगर इन सब चीज़ों में आप BJP के साथ जा रहे हो, तो साथ हजार उपया है, प्रवाइड आप लेवल अफ लिटल बिट टेक्निकल स्किल, ये जो चीज है, ये अमिट शा को दाद देनी तो पड़ेगी इसमें, कि ही हास क्रेट इस इंस्टूमेंट फर इलेक्षिण, विच नो अधर पार्टी हास क्रेट अब बात यूपी-PSC की, यानि उत्तर प्रदेश लोग सेवा आयोग, उत्तर प्रदेश लोग सेवा आयोग ने PCS 2018 की मुख्य परिक्षा इस्थवित कर दी है, इसकी प्रमुक वज़े, LTE ग्रेट शिक्षट भरती का प्रिशन पत्र लीख होना है, इस मामले में, HDF की कारवाई और परिक्षा नियंतरक का ग्रिफतार होना है, HDF ने परिक्षा नियंतरक अंजू लता का ट्यार समेथ कुल 9 लोगों को ग्रिफतार किया है, साथ ही STF और Crime Branch अन्य आरूपितों को की गिर्फतारी के लिए कई जिलों में छापे मारी कर रही है STF के मुदापिक कोलकाता की एक प्रिंटिंग प्रेस के मालिक कौशिक ने आयोग की परिक्षा नियंतरक अंजू लता का ट्यार के साथ मिलकर पेपर लेक किया और फिर धाई लाख रुपए से लेकर दस लाख रुपए तक में बेच दिया बताया जाता है कि PCS मुखे परिक्षा का प्रशनपत्र छापने का टेंडर भी इसी प्रेस को दिया गया था जिसके बाद PCS 2018 की मुखे परिक्षा इस्थगित कर दी गई इस परिक्षा की नई तारिक का अभी फैसला नहीं हुआ है फिलाल इस पूरे मामले को लेकर शुकरवार को बड़ी संक्या में प्रतियोगी छात्रों ने UPSC का रहले के बाहर प्रशन किया यह प्रशन उग्र भी हो गया और इसके बाद इस दोरान हुए भारी हंगा में और पथाओ के बाद बड़ी संक्या में पुरिजबल की तैनाती कर दी गई UPSC के बाहर प्रशन कर रहा है प्रतियोगी छात्रों ने निउस किलिक से फोन पर बात चीत की उन्होंने कहा हमारी मांग सिर्फ इतनी है कि LT grade शिक्षक भरती परिक्षा की जाच होने तक आयोग की सबी लिखित परिक्षाएं और प्राणमिक परिक्षा इस्थगित हो साथ ही परिक्षा नियंत्रक और अंजू कट्यार के कारले में हुई भरती परिक्षा को रद्ध किया जाए साथ ही इस पूरे प्रकरण की CBI जाच कर आई जाए अब बढ़ते हैं दिल्ली की तरफ एक प्रत्याशित फैसले में उत्री दिल्ली नगर निगम ने अपने 14 खाली पड़े स्कूलों को कोचिंग सेंटर्स को क्राय पर देने का फैसला किया है The Times of India की खबर के अनुसार आर्थिक तंगी के मद्धनजर यह निल ने लिया गया है प्रस्तावित स्कूलों में साथ सदर बाजार और पाहडगंज के इलाके में हैं तो चार नरेला जोन के अधीन आते हैं करोलबाग, सिविल लाइन्स और केशप पुरम जोन के तीन स्कूलों को ई- आॉक्षन किया जाएगा हम बता दें कि आर्थिक तंगी का हवाला देते हुए निगम ने गर्मी की छुट्टियों में मिशन बुनियात के तहट चलाए जाने वाले कक्षाओं में भी मिड़े मील देने से इनकार कर दिया था निगम का एफैसला, शिक्षा विदो और शिक्षा के शेत्र में काम करने वाले लोगों को रास नहीं आ रहा है निजिस क्लिक से बात करते हुए वरिष शिक्षा शास्त्री अनिता रामपाल ने कहा कि एनिल ने शिक्षा के बाजारी करण को बढ़ावा देगा RTI का अनुभव हमें बताता है कि हमें बच्चों को पढ़ाई के लिए अब और ज्यादा इस्कूलों की जरुवत है We now go to another state where the drinking water crisis is quite ripe. A few days ago we reported how the southern state of Tamil Nadu was facing an acute water crisis. Now it turns out Karnataka is facing a similar situation too, with the situation especially worse in the southern parts of the state. In the Udupi district, over 100 schools have begun to close halfway through the day because they are not in a position to provide midday meals to their students. This is part of a larger crisis in the district and the region as a whole, with nearly 26 districts being supplied with drinking water for tankers. The Karnataka government has declared a drought-like situation in over 3,122 regions in the state. Many reservoirs in the state are actually at water levels much lesser than compared to last year. And the Bhaje Dam, which is one of the main sources of water for the Udupi district, has reached a dead storage limit. It is in this situation that the district education authorities decided that it made sense to close the schools halfway through the day, rather than close them completely. Karnataka is suffering a water crisis for a number of reasons. On the one hand, groundwater sources have depleted massively. On the other, the monsoon has not performed very well, leading to a massive scarcity of water. It is in this situation that the northern districts of Karnataka are forced to depend on water being discharged from Maharashtra, whereas the southern districts don't have an alternative yet. In our international section, we first go to Colombia, where political prisoner, Jesus Santrich, was released on May 30th after weeks of legal proceedings. Santrich was released following an order from the Colombian Supreme Court, which declared that he still had the privileges of a member of parliament or legislator, and hence could not be prosecuted by the ordinary justice system. Jesus Santrich was the leading commander of the former guerrilla group, Revolutionary Armed Forces of Colombia, also known as FARC. A few years ago, negotiations began between FARC and the government of Colombia, and in 2016, peace agreements were signed in Havana. Following this, Santrich became a leading member of the new political party that was formed, which is also called the FARC. However, last year, Santrich was arrested at the instigation of the Drug Enforcement Agency of the United States, on the charge that he had been trafficking cocaine. Of course, at that time, while he was being arrested, the Colombian government did not give any proof of when this had happened or what had happened. Santrich's arrest was widely condemned, because one of the provisions of the 2016 Peace Accords was that members of the FARC would be judged only by a special jurisdictional authority called a Special Jurisdiction of Peace, which would judge any crimes committed during the war. The Colombian establishment claimed that the trafficking of cocaine had happened after the peace agreement, but once again provided no proof of the same. Santrich, who is also blind, languished in prison for nearly a year in very difficult circumstances. On May 15th this year, the Special Jurisdiction for Peace, also known as the JEP, pronounced a verdict, declaring that Santrich could be tried only by it, and not by the regular judicial process. Following this, on May 17th, Santrich was released, but within seconds of his release, was once again arrested by officials of the Attorney General's office, who presented fresh charges. It later turned out that Santrich had been drugged just before his release, to make sure that he would not resist arrest. When Santrich's lawyers visited him after his second arrest, they found that he was in a very poor condition health-wise. Doctors came and declared that he had suffered a cardiac arrest, and he was found to be in a very bad situation. It is following this that the Supreme Court took up the case, and announced his release. Following his release, Santrich declared, that he would continue to work for peace in Colombia, and that he was very eager to participate in the legal process, to clear his name. In our second story, we go to Sudan, where at least two protesters were killed, while participating in a massive countrywide strike, against the military junta. The strike began on May 28th, and continued to May 29th, and 90% of almost all sectors in Sudan, were closed during this process. The strike was called by the Sudanese Professionals Association, to protest against the military junta, which has been refusing to give up power to the civilian authorities, after the overthrow of former President Amal al-Bashir on April 11th. On the first day of the strike, the Rapid Security Force, a paramilitary outfit which is known for having in its ranks many human rights offenders, attacked the bank, and held many employees hostage. After this, the power of the strike increased, as large sections of the banking sector also joined in. The strike also was participated in by many other sectors, including doctors, journalists, factory workers, and various sectors across the country. On the second day, the very same Rapid Security Forces, ended up firing on the protesters in Khartoum, who were demanding that the junta give way to civilian rule. It is at this point that two protesters were killed, including one pregnant woman. The military junta has been quick to blame this incident on one drunk soldier, but many people who were there at the protest have pointed out that the firing happened after a confrontation between the Rapid Security Forces and other sections of the military who were unhappy with the RSF and were on the side of the protesters. With the situation with temperatures rising and tensions also increasing, it remains to be seen what will happen in Sudan in the next couple of days, as the civilian forces led by the Sudanese Professionals Association are insistent that power be returned to the civilians. That's all we have in the International Section. आज के लिए फिलाल इतना ही, लेकिन जादे जाते आपको छोड़ जाएंगे, प्रसिद्ध कन्नल कभी, रंगनात कांतन कुंते की कविता के साथ, जिसका हिंदी अनुवात किया है, इंडियन कल्चर फोरम के साथ ही उने, लेकिन भूलिएगा नहीं, क्लिक कीजिएगा, हमारी वेबसाइट, newsclick.in, वो कहते हैं, के हमारे प्रधान मंतरी, हमारे धर्म के ध्वजवाहक हैं, नहीं, दुनिया के किसी धर्म ने आवाम को उपर नहीं उठाया, हमें आगे बढ़ने के लिए धर्म की जरूरत नहीं है, हमें चाहिए थकान मिटाने के लिए काम, और प्यास बुजाने के लिए पानी, एक अमन पसंद शहर, हमें चाहिए खाना, कपड़ा, घर और शिक्षा, मजदूरों का धर्म तो उनका काम होता है, वो कहते हैं, के हमारे प्रधान मंत्री बोलते बहुत अच्छा हैं, के वो घंटों तक बोल सकते हैं, नहीं, वो अगर ना भी बोलें तो ठीक है, पर उन्हें बताया जाए, के वो गुसे में अपने विरोधियों पर हमले ना करें, के उनके शब्दों से किसी के जहन में खौफ ना पैदा हो, के उनके पास एक दिल हो, जो सुन सके चिडियों और प्रेमियों का पुसपुसाना, उन्हें एक ऐसा नेता बनाया जाए, जो लोगों का प्यार जीते, उन्हें बताया जाए के कोई भी हमेशा के लिए ताज पोश नहीं रहता, उनसे कहा जाए के वो एटम बमों की बात ना करें, ताके हमें देश के तख्त पर एक आत्म प्रेम से भरा राक्छस ना देखना पड़े,